सिंसर क्या ना flour वि aja मिर्थ विल आ पक्षी समुगे के नारे था और अपनी चोंच में भर-भर के समुद्र के पानी को निकाल के बाहर भेर वे गफिला इस समुद्र ने मेरे बच्चे डुबा जियें अब मैं इस समुदर को नहीं छोड़ूँगा मैं इसे सुखा कर रहूँगा दूसरे पक्षी को उसकी बात पर हसी आई बोजे तुम खुद को देखो और इस समुदर को देखो इतने से हो तुम तुम इतने बड़े समुदर को सुखा भी सकते हो ये समभव नहीं है मेरे भाई अपना समय मत बरबाद करो तो उस पक्षी नहीं का कि देखो मैं क्या करूँ या ना करूँ उस पर मुझे सलाह नहीं चाहिए अगर कुछ दे सकते हो तो मेरा साथ दो वरना यहां से जाओ उस पक्षी को लगा कि नहीं आर अपने दोस्त का साथ देना चाहिए वो भी आ गया वो भी चोच में भरके समुद्र का पानी निकालने लगा और बाहर फेगने लगा दोनों पक्षियों को देखकर कुछ और पक्षी आए फिर कुछ और पक्षी आए ऐसे करके हजारों पक्षी इखटे हो गए, बस एक दूसर से ये कह रहे थे, कि सलाह नहीं, साथ दो, सलाह नहीं चाहिए, साथ चाहिए, अब भई ऐसे लग रहा था, जैसे सारे ब्रमान के पक्षी एक जिगा इखटे हो गए है, और वो समदर को सुखाने में लग गए हैं, ऐसे में पक्षियों में जो सबसे श्रेष्ट कहे जाते हैं भगवान विश्नु के वाहन गरुन, उन्होंने सोचा कि मैं भी अपने पक्षी भाईयों का साथ दूँगा, उन्होंने भगवान विश्नु से अनुमती मांगी, कि मुझे जाने दीजे, मुझे ये काम करना है, भगवान विश्नु ने उस से कहा कि तुम ये क्या कर रहे हो भाई, तुम लोगों को समझ में आता है, तुम पक्षियों से कोई समुद्र सूखना तो है नहीं, तुम मत जाओ, तो गरुन ने तो भगवान विश्नु से ही कह दिया, कि भगवन सलाह नहीं, साथ चाहिए, फ उसने तुरण उस पक्षी के बच्चे वापस कर दिये, जो समुद्र में डूब करे थे, इसे कहते हैं एक साथ जुठ जाने की टाकत, अभी हमारा समय इतना खराब चल रहा है, इतने कछिन समय में हम देखते हैं, लोग फ्री की सलाह दे रहे हैं, बस सलाह ही दिये जा रहे लेकिन आपकी सलाह से लोग सिर्फ कन्फ्यूज हो रहे हैं, आप आदी जानकारी हैं फिर भी लोगों को सलाह दिये जा रहे हैं, अगर आप वाके किसी का साथ देना चाहते हैं, तो उसे सलाह मत दीजे, सहयोग दीजे, साथ दीजे, अगर आप मदद करना चाहते हैं, तो आपकी सला से कुछ नहीं होगा, आपके साथ और सहयोग से होगा.